तो आप मार्केट में निफ्टी ले लिजे, बैंक निफ्टी ले ले लिजे, आप अच्छी तरह एक से उनको ट्रैक करें होंगे, मार्केट अपने पुराने ट्रैक को अभी वापिस लोट रही है, आपने भी देखा हुआ कि निफ्टी ने जो अभी 18,100 के आसपास का जो आं जाने की कोशिस कर रहा है, 18,600 का निफ्टी ने जो पहले सबसे हाइस पुएंट बनाये था, उसके उपर फिर निफ्टी वापर जाने की कोशिस कर रहा है, और इस चमे में बहुत सारे लोग स्टोक मार्केट से एक अच्छा रिटन कमा रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्पेश दोस्तों, आज किस वीडियो में हम ऐसे ही एक पैनी स्टोक का रव्यू करेंगे, जो आगे जाकर मल्टी बैगर स्टोक बन सकता है, मैं बात करना हूँ विकास लाइफ के लिमिटेड कमपनी के स्टोक के बारे में, इधर हम जो जो विकास लाइफ के स्टोक है, उसके फंड हम INTER Ominute Technical Analysis करके ही स्टोक के अंदर आपको इनवेस्टिंग करना है, दोस्तों विकास लाइफ के लिमिटेड कमपनी के स्टोक में इनवेस्ट करने सzeit पहले हम कमपनी की प्रोफाइल देख लेती है कह एक जेकली कमपनी करती क्या है, अगर हम अंदर भी कंपनी अपना जो अच्छा काशा इदर इंकम कमारी है और लेटेस्ट आपको पता होगा कि विकास लाइफ के लिमिटेड कंपनी ने 13 जनवरी 2022 को जो जैनेसिस गैस सॉलूशन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है उसके 75 परसेंट जो स्टेक ले लिया था और उस कंप्यूटर स्क्रीन के उपर ओघास लाइफ के लिमिटेड कंपनी के स्टौक का इदर यदा टैक्निकल और फंडामेंटल अनलीजिस करते हैं तो चलिए दौस वीडियो करते हैं विकास लाइफ के लिमिटेड स्टोक के बारे में इदर रेव्यू करते तो अगर हम लाट भी देख सकते हैं, उसके बाद अगर हम स्टोक की बात करें, अगर हम इसकी स्ट्रेंथ की बात करें, क्योंकि स्टोक में इन्वेस्ट करने से पहले हमें स्ट्रेंथ की बारें पता होना चाहिए, जो इनका दोस्तों प्रोफिट है वो एवरी क्वार्टर, पिछले तीन का लगातार continue increase होता जा रहा है company का जो revenue अगर हम past 2 quarter की बात करें वो भी increase हो रहा है और stock ने 20% से जादा एक महीने के अंदर इधर अपने investorों को return दिया है company के जो promoter है उन्होंने कोई भी place नहीं किया ये सबसे अच्छी बात है क्योंकि अगर promoter मजबूत रहेंगे तो company भी अच्छी तरह से grow करेगी और अगर हम price की बात करें तो short term और medium और long term moving average दिर अच्छे है लेकिन हमें weakness भी पता होना चाहिए weakness है कि जो इनका score है company भी weak financial थोड़े से नजर आ रहे है वो उसके उपर आप detail में आप अपनी जो technical and fundamental analysis आपको करनी चाहिए opportunity की बात करें तो अभी अगर आपने देखा हुआ गी positive breakout दिया है first resistance में जो highest recovery की है 52 वी कलो से और जो RSI indicator है price strength को तगड़ा दरसाता है तो जिसके अंदर हम इसके अंदर investment कर सकते हैं बट सोच समझ करो कितना investment करना यह आपको पता होना चाहिए अगर हम इसके MC essentials देखते हैं तो 56% इदर पास होते हैं और अगर हम MC technicals देखते हैं trend को देखते हैं तो very bullish नजर आता है अगर हम आज की बात करते हैं Friday की, Friday को approximate अगर हम open 6 रुपे पे हुआ था previous close 500 रुपे 70 रुपे पे होता volume देख लिजिए volume तगड़ी इदर trade हुई है volume लाक्स में भी इदर आप लोग देख सकते हैं advanced site को हम थोड़ा सा बाद में discuss करेंगे उससे पहले हम दोस्तों इदर देख लेते कि market का चल क्यारा अगर हम इसके MC technicals को देखते है तो trend very bullish है moving average bullish है technical indicator bullish है moving average crossover वो थोड़ा सा इदर बीरिश नजर आता है लेकिन अगर हम volume और उसकी बात करते हैं तो volume में दोस्तों इदर तगड़ा जो upward moment इदर दिखाए दे रहा अगर हम community sentiments की बात करें तो community sentiments भी 91% लोग इदर buy की चला दे रहे है 9% लोग sell की और holding की इदर 0% लोग चला दे रहे है तो आप अपने हिसाब से इदर इसके अंदर trade कर शकते हैं investing कर शकते हैं जिस भी हिसाब से अगर आपको लगता है कि हाँ इदर हमें investment करना चाहिए लेकिन मेरे हिसाब से stock इदर अच्छा perform करेगा अगर हम इसके advance chart की बात करते हैं तो देखिए advance chart आगया advance chart में इदर आप लोग देख रहे हैं जो volume है इदर मैंने volume के उपर जो करस्ता रखा है अगर हम देखे बुदुवार गुरुवार शक्रवार शक्रवार को बहुत ही ज़्यादा तगड़ी volume रही है और इसके बाद RSI भी आप लोग देख लिए साट से उपर चला गया है relative strength index दोस्तों जो stock के अंदर जो strength कितनी है उसको दरसा आता है और इधर देख लिए जो पिछे closing दी थी 5 रुपे 75 पैसे के बाद stock सीधा लगवे 6% के अब उचला है और अगर हम इधर की बात करें अगर हम इसके तो trend line को ड्रा करते है क्यों trend line ड्रा करने से हमें बहुत कुछ चला पता लग जाता अगर देखें इधर ये तगड़ा resistance का काम कर रहा था stock लेकिन इधर ये 6 रुपे 2 पैसे का इधर resistance है stock ने तोड़ दिया है तो मेरे हिसाब से जो अगला इसका target होना चाहिए वो approximate 7 रुपे 10 पैसे है 7 रुपे 15 पैसे के आसपा stock बहुत ही जल्दी पहुंचना चाहिए अगर हम next resistance की बात करें तो stock का जो next resistance है 7 रुपे 90 पैसे बनता है और stock ने दोस्तों अगर हम इधर एक और trend line अगर ड्रो करते है मैं आपको इधर draw करके दिखा देता है ताकि हमें वारे पूरे clear doubt हो जाए अगर मैं इधर trend line अगर draw करता तो देखिए 5 रुपे 6 पैसे या 5 रुपे 10 पैसे के बीच में stock ने इधर एक तगड़ी sport का काम किया है उसके बाद वापे stock upper moment में गया है तो अगर हम invest करना चाहे तो इस levels के उपर हम stock के अंदर investment कर शकते हैं जो लगबग 6 रुपे 5 पैसे या 6 रुपे 10 पैसे और target मेरे इसाब से बहुत ही जल्दी stock इधर 6 रुपे 50 पैसे और 7 रुपे 10 पैसे के इसाब से पहुंचना वाला है लेकिन इसके अंदर बहुत सार जो foreign investment है वो भी हो रही है तो जिसके देखते हुए मुझे लगता है कि stock upper moment में रहना चाहिए और एक अच्छा return इधर से stock दे सकता है अगर आप भी इसके अंदर investment करना चाहे तो इस level के उपर आप इस विकास life care में investment कर सकते है और long term perspective के हिसाब से एक अच्छा कासा return विकास life care limited stock आपको दे सकता है लेकिन आपको अपनी खुद की analysis भी दोस्तों इधर जरूर करनी होगी ताकि आपके मन में भी यह ना रहे कि कि भी या किसी दूसरे के कहने के भरोसे हमने investment कर दिया लेकिन इधर कर हम वोल्यूम की बात करते है और जो relative strength index है इधर एक तगड़ी मजबूती दिखा रहा है कि stock के अंदर एक तगड़ी मजबूती है लेकिन अपने risk factor को manage करते हुए आपको stock के अंदर investment करना है विकास life care limited stock के बारे में अगर review करें तो इस levels के उपर आप stock को buy कर सकते है अगर आल रेडिया आपके पास stock है तो आप इसको hold करके रख सकते है लोंग टरम perspective के हिसाब से एक अच्छा return आपको इधर विकास life care limited stock से मिल शकता है और अगर आप अपनी technical fundamental analysis का जरूर कीजिएगा ताकि आपके और भी doubt clear हो जाए और अगर आप fresh buying बनाने जा रहे हैं तो इस level के उपर जो अभी stock चल रहा 6 रूपे 5 पैसे और 10 पैसे के target में इधर आप जो new fresh buying इधर बना सकते हैं विकास life care limited stock के बारे में आपका क्या review है मुझे comment section में जरूर comment कीजिएगा आपको ये वीडियो कैसी लगे और अच्छी लगे तो like कीजिएगा दोस्तो फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिए बंदे मात्रा